नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaj Tak. मैं हूँ आपके साथ रोहित सरदाना। हम इस वक्त मौजूद हैं अयोध्या में राम मंदिर निर्माण की कार्यशाला में, जहाँ पिछले कई वर्षों से सतत पत्थरों को तराशने का काम किया जाता रहा, जहाँ देश भर से आई शिलाएँ आज भी रखी हैं और इंतजार कर रही हैं। भूमि पूजन के बाद ये सारी शिलाएँ यहाँ से ले जाई जाएँगी उस स्थान पर जहाँ राम मंदिर का निर्माण होना है, और इन शिलाओं को असली जगह इनकी प्राप्त होगी, जिनके लिए देश भर से ये शिलाएँ इकट्ठी करके यहाँ लाकर रखी गई थी। तो कैसा होगा भव्य राम मंदिर, क्या है तैयारी भव्य राम मंदिर के लिए, भूमि पूजन का कार्यक्रम किस तरीके से आगे बढ़ेगा, उसके लिए क्या-क्या विशेष आयोजन किए जा रहे हैं। हमारे साथ इस वक्त उत्तर प्रदेश के उपमुख्यमंत्री दिनेश शर्मा मौजूद हैं, सीधे हम उनसे बात कर सकते हैं। दिनेश जी, आपका स्वागत है। Aaj Tak 121 घंटे की संपूर्ण कवरेज अयोध्या में राम मंदिर भूमि पूजन की कर रहा है और उसी के विशेष कार्यक्रम का हिस्सा आप भी आज हमारे साथ बन रहे हैं।
धन्यवाद।
मन में कहीं इस बात को लेके थोड़ा बहुत मलाल रह गया कि कोरोना ना होता तो आप भी यहाँ बैठकर कार्यशाला में हमसे बात कर रहे होते शायद।
आ, नहीं, निश्चित रूप में हम सबकी अपनी अलग-अलग जिम्मेदारी है, किसको कहाँ रहना है ये तय किया गया है। आ, आ, कार्यशाला में आप हैं, आप सौभाग्यशाली हैं। आ, श्री राम का मंदिर का भव्य निर्माण हो, ये भारतवर्ष की अधिकांश जनता की इच्छा रही है। और मैं समझता हूँ कि जिस प्रकार से एक प्रतीक्षा 500 साल से चली आ रही थी, वो प्रतीक्षा आज पूरी हो रही है। और उस प्रतीक्षा में आप अगर देखें तो लोगों ने कब से पत्थरों को गणना शुरू कर दिया था, पत्थरों में नक्काशी करना शुरू कर दिया था, इस आस के साथ कि एक दिन मंदिर का निर्माण होगा और ये पत्थर उसमें लगेंगे। तो मैं समझता हूँ कि आज बहुत बड़ी एक जो प्यास थी वो बुझी है और लोगों का मन और मस्तिष्क में जो एक उत्कंठा थी वो आज शांत हुई है। और मैं जान सकता हूँ, देख सकता हूँ कि आज जगह-जगह जिस प्रकार से यहाँ पर कीर्तन हो रही है, रामायण हो रहे हैं, जगह-जगह मंदिर और मठ सजे हुए हैं। और अगर देखा जाए तो दीपोत्सव और स्पाइरल लाइट का अनूठा संगम भी आज पूरे सब जगह अपनी अलग छटा बिखेर रहा है। और अयोध्या, जिस अयोध्या को हम जानते रहे हैं, अयोध्या ऐतिहासिक अयोध्या रही है। कई बार अयोध्या पर संकट आया और कई बार अयोध्या संकट से उभरी है। आज उस अयोध्या के नए स्वरूप की तरफ बढ़ती हुई अयोध्या को हम लोग देख रहे हैं और ये वो नया स्वरूप होगा अयोध्या का कि जब हम वहाँ के जो ड्रेन्स हैं उनको टैप करके एसटीपी तक उनको पहुँचाने का काम पूरा कर चुके होंगे। हम उस अयोध्या को देखेंगे जिसके नौ बड़े और भव्य द्वार होंगे। हम उस अयोध्या को देखेंगे जिसकी चौरासी कोस की जो परिक्रमा है, जो चौदह कोस की परिक्रमा है और जो पंचकोसी परिक्रमा है, उनका पुनरुद्धार का कार्य जिस तेजी से चल रहा है वो अपने अंतिम रूप को धारण करेगा। हम उस अयोध्या को देखेंगे जहां दस हजार बसें आकर एक साथ खड़ी हो सकती होंगी। हम मल्टी लेवल कार की पार्किंग का भी अनूठा संगम वहां पर पाएंगे। गुप्तार घाट से नया घाट तक के मार्ग को, रिवर फ्रंट के सौंदर्यीकरण को, ये एक, एक ऐसा अयोध्या हम देखने जा रहे हैं जिसमें वैदिक रामायण सिटी भी होगी और जिसमें मातृ सदस्य यानी कौशल्या कुटीर, जिसमें निराश्रित बच्चों के लिए एक विशेष रहने की व्यवस्था भी होगी, जहां पर अन्न क्षेत्र होगा, इसको माता सीता रसोई के नाम से हम जानेंगे। तो ये अयोध्या एक ऐसी अयोध्या के रूप में हम आज देखने जा रहे हैं, जो धार्मिक क्षेत्र के अनुसार तो है ही है, जिसके चारों ओर अगर आप देखें तो चारों ओर मार्गों का निर्माण हो रहा है। अगर देखें तो ये भजन संध्या का अगर आप स्थल देख रहे हो तो चौरानवे प्रतिशत काम इसका पूरा हो चुका है। दशरथ महल में सत्संग भवन का निर्माण और यात्री सहायता केंद्र लगभग पूरे होने पर है। राम कथा गैलरी बनकर तैयार हो रही है। अगर देखें दिगंबर अखाड़ा परिसर में मल्टी लेवल हॉल बनकर तैयार हो चुका है। राम की पौड़ी का कार्य बड़ी तेजी के साथ में पूरा हुआ है। और लक्ष्मण किला घाट का अगर विकास देखें तो अंतिम चरण पे है, नब्बे प्रतिशत से ऊपर काम इसका पूरा हो चुका है। चारों तरफ बाईपास का जो मैंने जिक्र किया है, बाईपास से अगर देखें तो काफी लंबा बाईपास यहाँ पर बन रहा, एक सौ नब्बे किलोमीटर का बाईपास बनकर तैयार होने की तरफ हम लोग तेजी से उसको काम शुरू कर रहे हैं। पंचकोसी परिक्रमा में मैंने बताया कि दो लेन के रेलवे ब्रिज का निर्माण इसमें हो रहा है। उतरौला, अयोध्या, प्रयागराज में चार लेन ओवर ब्रिज का निर्माण होगा। आसपास के क्षेत्रों का विकास भी अयोध्या से होकर होने का बात जो है वो भी तय हुई है। चौदह कोसी परिक्रमा जो हम शुरू कर रहे हैं तो उसमें सूर्य कुंड का निर्माण, रेलवे क्रॉसिंग चारों ओर ओवरब्रिज।
दिनेश जी, ऐसा लगता है ये पूरा प्लान आप और योगी आदित्यनाथ पहले से बना के बैठे थे, इंतजार केवल अदालत के फैसले का कर रहे थे कि वहां से मंदिर को हरी झंडी मिले तब हम जाके लोगों को बताना शुरू करें कि देखो अयोध्या के लिए हमारे पास क्या-क्या प्लान है।
नहीं, मैं इसमें एक बात तो आपने सही कही कि हमारे मुख्यमंत्री का एक विजन है और उनका विजन है एक नई अयोध्या का निर्माण। उनका एक विजन है कि अयोध्या केवल अयोध्या धार्मिक पर्यटन के क्षेत्र से नहीं बल्कि आर्थिक पर्यटन का भी केंद्र बिंदु बने। लोग यहाँ दर्शन करने आए तो उनको अन्य तमाम चीजें भी मिलें, दर्शनार्थ स्थल भी मिले और यहाँ पर एक अर्थ का बहुत प्रमुख साधन अयोध्या बन जाए। इसके लिए इसका इंफ्रास्ट्रक्चर भी जिस प्रकार से पूरा करने का काम किया जा रहा है वो भी अपने आप में बहुत अनूठा है।
मंदिर को लेकर जो लोग लगे हैं उनसे हमने बात की तो पता लगा कि तीन साल का प्लान है, अगर कोरोना की ज्यादा आ, मार लंबी ना चली तो तीन साल के भीतर काम को पूरा करना चाहते हैं मंदिर को। जो प्लान आपके पास है शहर को संवारने सजाने का, उसका रोड मैप कितने समय का है?
निश्चित रूप में इसमें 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 अस्सी प्रतिशत अस्सी अस्सी प्रतिशत काम तो डेढ़ से दो साल के बीच में ही पूरा हो जाना है और बाकी काम कुछ रह जाएगा वो आगे पूरा होगा।
तो अयोध्या को दुनिया तीर्थ स्थल के तौर पे जाने आप ऐसा चाहते हैं या पर्यटन स्थल के तौर पे जाने ऐसा चाहते हैं?
नहीं देखिए, तीर्थ स्थल तो अयोध्या है ही है। हमारा वो तीर्थ स्थल पर धार्मिक पर्यटन के दृष्टि से, धार्मिक पर्यटन की दृष्टि से और अधिक परिपूर्ण हो, संपन्न हो, सौंदर्यवान हो, इसकी भी प्रयत्न हमारी सरकार ही है कि अन्य जो दर्शनीय स्थल हैं वो भी सौंदर्य, उनका भी सौंदर्यीकरण हो, घाटों का सौंदर्यीकरण हो, रिवर फ्रंट का निर्माण हो, चारों तरफ अंडरग्राउंड जो तार ऊपर बिछे हैं वो अंदर नीचे जाएं। एक अयोध्या एक सुंदर और सुरम्य नगरी के रूप में, एक आधुनिक नगरी के रूप में देखने में सामने आए, जिसमें प्राचीनतम स्वरूप विद्यमान हो लेकिन उनका जीर्णोद्धार हो और उन प्राचीनतम स्थानों का अभी एक लोक महत्व लोग जान सकें, इसकी भी पूरी व्यवस्था कराने का काम हमारी सरकार कर रही है। केंद्र सरकार का पर्याप्त इसमें पूरा सहयोग है और अयोध्या एक नई नगरी के रूप में विकसित हो रही है। ये एक बड़ी बात है कि धार्मिक क्षेत्र में तो पूरे विश्व में जानी जाती है, लेकिन एक इंफ्रास्ट्रक्चर के तौर पर एक अन्य धार्मिक तीर्थों के साथ में इसका जो लोमहर्षक दृश्य होगा वो मैं समझता हूं कि देखने वाला होगा। अब हम सब एक आयोजनों में शामिल हो रहे हैं। ये आयोजन केवल एक दो दिन के बाद इन आयोजनों का स्मृतियां शेष रह जाएंगी, लेकिन जब अयोध्या में कोई आएगा तो अयोध्या में जो जिन जिन स्थलों में जाएगा उन उन स्थलों की स्मृतियां उसके अंतर्मन में व्याप्त हो सकें, इसकी पूरी व्यवस्था सरकार के द्वारा की जा रही है। और मैं समझता हूं कि ये पावन अवसर हमें तब मिल रहा है कि एक तरफ देखें तो सरयू का घाट है, तो दूसरी तरफ देखें तो बजरंगबली श्री हनुमान विराजमान है, तो पास में ही श्री राम का मंदिर भव्य स्वरूप धारण कर रहा है। तो ये एक अलग छटा होगी। कनक भवन का अपना महत्व होगा, दशरथ महल का अपना होगा, कौशल्या कुटीर का अपना महत्व होगा। यानी हर पर्यटक स्थल अपनी भव्यता को स्वरूप को प्राप्त करेंगे और उनका अलग महत्व भी होगा कि जो दर्शनार्थी आए तो उनके रहने की व्यवस्था, उनके
दिनेश जी, अभी जब हम हैं अयोध्या में तो एक खास चीज देखने को मिल रही है, पूरी अयोध्या को एक तरीके से पीले रंग में रंग दिया गया है। ये पीले रंग के पीछे कोई विशेष प्रयोजन है? प्रधानमंत्री आ रहे हैं, भूमि पूजन है, उस दिन के लिए है, या ये मान के चलें कि अब अयोध्या ये पीली नगरी के तौर पर ही देखी जाएगी?
नहीं नहीं, पीला तो शुभ है, ये तो नहीं, देखिए पीला तो बासंती रंग है, जो ईश्वरी रंग जिसको बोलते हैं। बासंती छटा बिखेरने वाला इस रंग से के तमाम पौराणिक महत्व भी हुआ करते हैं। हर शुभ काम में इस रंग का प्रयोग होता है। तो कोई विशेष दृष्टि ना रखते हुए भी इसका अपने आप में महत्व बढ़ जाता है कि पीला रंग हम सबको एक धार्मिक भी और एक अगर देखें ये बासंती रंग जो है हमें शुभ संकेत भी देने वाला होता है।
दीपोत्सव मनाने को कहा गया है लोगों से, आग्रह किया है सरकार ने हालाँकि कि सब अपने अपने घरों में ही रहें, लेकिन आपको लगता है कि सरकार जब खुद कह रही है दीपोत्सव मनाइए, दीप जलाइए, दीपावली है एक तरीके से, तो लोगों को रोकना बड़ा कठिन हो जाएगा फिर उस रोज जब भूमि पूजन होगा और हर व्यक्ति चाहेगा कि हम अपने घर से बाहर निकलें और खुशी का इजहार करें।
नहीं देखिए, देखिए नहीं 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 देखिए ये कहा गया सरकार के द्वारा नहीं कहा गया है। जो श्री राम जन्मभूमि मंदिर ट्रस्ट है उसने सबसे ये आग्रह किया है कि कोरोना संक्रमण को देखते हुए अयोध्या के लिए कोई प्रस्थान ना करे, हाँ, जिससे हम सोशल डिस्टेंसिंग को बनाए रखें। अगर किसी को अपना उत्सव मनाना है तो लाइव टेलीकास्ट की व्यवस्था सारे चैनल्स पे की गई है और इस लाइव टेलीकास्ट की जो व्यवस्था होगी, जिस प्रकार से एक शिष्य का जन्मोत्सव मनाया जाता है उस प्रकार से इस दृश्य को हम सबको देखना है और घर में बैठकर जो धर्मप्राण जनता है अपने अपने घरों में, अपने मंदिरों में पांच पांच दिए को जलाए और एक तरीके से जो भी दीपोत्सव की तरह सजा सकता है, अखंड रामायण कर सकता है, सुंदरकांड का पाठ कर सकता है, तो कर ये श्री राम जन्मभूमि ट्रस्ट न्यास की तरफ से ये अपील की गई है। और इस अपील का पीछे मोटो यही है कि कोविड के प्रोटोकॉल के अनुरूप सारे कार्य संपन्न हो।
बहुत बहुत धन्यवाद दिनेश शर्मा जी Aaj Tak पर आने के लिए, 121 घंटे की इस संपूर्ण कवरेज का हिस्सा बनने के लिए और इस कॉन्क्लेव में शामिल होने के लिए धन्यवाद।
आप बहुत धन्यवाद, आभार आपका।
श्री राम।